Good morning everyone, welcome to 4B engineers, आज है 19 फर्वरी 2019 और 19 फर्वरी 2019 में current affairs से related जितने भी important questions होगे और उनसे related facts इस वीडियो में हम वो discuss करेगे अगर ये वीडियो आप पहली बार देख रहे हो तो इसे subscribe करना ना भूले चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो का पहला question Recently NASA has announced the launch of which mission to test the universe हाली में ब्रह्मान की जाच के लिए NASA ने कौन से mission launch किया है तो ये है Spear X mission Spear X mission है क्या इसमें life और जो universe है उसको ये केसे बना इसकी उत्पत्ती हुई केसे इसको समझने के लिए mission को सुरू किया है अब बात आईए यहाँ पर NASA की तो NASA की full form है National Aeronautics and Space Administration जो की established हुआ था 1958 में इसका headquarter है Washington DC और इसके present time पर administrator है जिम बिडिस्टिंग Second question है which practice has been organized in Rajasthan recently हाली में Rajasthan में कौन सा अभ्यास शुरू हुआ है तो ये हुआ है वायू सक्ति अभियाद अभ्यास जो कि राजिस्थान में पोखरन में शुरू हुआ और इसको Indian Air Force ने शुरू करवाया है तो अब बात आई यहाँ पर राजिस्थान की तो राजिस्थान की केपिटल है जैपूर सीए में असोग गिहौल्ट और गवर्नर है कल्यान सिंग और हमारे प्रेजेंट टाइम पर एयर वाइस एयर चीप जो है वायू सेना प्रमुख यह है बी एस धनोवा और राजिस्थान जो है यह एरिया वाइस देखा जाए तो यह अपने इंडिया क सबसे बड़ा स्टेट है थर्ड क्वेश्चन है रिसेंटली हूँ एज अपॉइंटेड चंद्रमोली रामनाथन हैस कंप्रोलर एंड असिस्टेंट जनरल सेक्टरेटर्ट हाल ही में किसने चंद्रमोली रामनाथन को नियंत्रक और सहयक मास अच्यू के रूप में नियुक युनाइटेड नेशन इस्टेब्लिज हुआ था 14 अक्टूबर 1945 को और 14 अक्टूबर को ही युनाइटेड नेशन डे मनाया जाता है इसका हैटकॉर्टर है नियु यॉक में और इसके प्रेजेंट टैम पे सेक्रेटरी जनरल है एंटोनियो गुटेवस हाल ही में IAF की पहली महिला फ्लाइट इंजिनियर कौन बनी है तो ये बनी है हीना जैस वाल अब ये IAF क्या है ये है इंडियन एर फोर्स और इसके वायू सेना के प्रमुक अभी मैंने इसके पहली भी बताया है एर चीफ बी एस धनोवा है फिफ्ट कोशन है फू हैस रिसेंटली बीन ओनर्ड एस बेस्ट डारेक्टर फ्रों पेटा हाल ही में पेटा से सर्वस्रेश्ट निर्दिशक के रूप में ब्रेटली कूपर को चुना गया है अब ये पेटा क्या है पेटा की फुल फोर में हितों के लिए काम करने वाली एक और्गनाइजेशन है पेटा सिफ्ट कोशन है रिसेंटली पी सी मोदी हैस बिन अपोइंटेड एस दा प्रेसिडेंट ओफ CBDT हाली में CBDT के नियु अद्यक्ष के रूप में PC मोदी को नियुक्त किया है अब ये CBDT की फुल फॉर्म क्या है इसकी फुल फॉर्म है Central Board of Direct Texas सेवन्त कोशन है विच बैंक हैस रिसेंटली साइन 40 मिलियन डॉलर लोन एग्रिमेंट फॉर ड्रिंकिंग वॉर्टर सप्लाई इन हिमाचल प्रदेश हाल ही में पेजल आपूर्ते के लिए भारत ने कौन से बैंक के साथ 40 मिलियन डॉलर का रिंका समझोता किया तो ये किया है वर्ल बैंक के साथ अब बात है यहाँ पर वर्ल बैंक की तो वर्ल बैंक इस्टैब्लिज हुआ था 1945 में जिसका हेटकॉर्टर है वासिंटन डीसी में और इसके प्रज़ेंट टाइम पे सीओ है क्रिष्टिलीना जॉर्ज रीवा अब ये हिमाचल प्रदेश की गवर्मेंट ने किया है तो हिमाचल प्रदेश के बारे में जानते है इसकी कैपिटल है सिमला सिये में जैराम ठाकूर और गवर्नर है और आचार्य देव व्रत एट कोश्चन है हाली में भारत अमेरिका वानिज्य समवाद कहां पर आयोजित किया गया तो ये किया गया है न्यू देली में नाइन्ध कोश्चन है विच सिटी हैस बीन अट टॉप आप अप दर रीसेंट क्लीनलेस एक्सिलेंस अवर्ड हाली में स्वच्छता उतक्रष्टता पुरुसकारों में कौन टॉप पर रहा है तो ये रहा है रायगड रीसेंट क्लीनलेस एक्सेलेंस अवर्ड में रायगड टॉप पर रहा है तो यह सेकंड नमबर पे कौन रहा है तो सेकंड नमबर पे हैं अम्भीकापुर और थर्ड नमबर पे हैं कुम्ब कोना हाली में प्रदान मंतरी नरेंद मोदी ने आदिवासी चात्रों के लिए एकलवे मौडल आवासी विद्धालय का उद्धाटन किया है वो भी महारास्ट में आदिवासी मतलब ट्राइबल लोग चात्रों के लिए अब बात है यहाँ पर महारास्ट की तो महारास्ट की कैपिटल है मुंबई CM है देवेंद्र फैड नैविस गवर्नर है सी विद्या सागर राव तो यह था इस विडियो का लास्ट कॉस्चन अगर यह विडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और सेयर करें और आपको कॉस्चन से रिलेटेड जो भी क्वेरी हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दें ओके फ्रेंड थैंक यू फोर वाचिंग मा वीडियो